नमस्कार, देवभूमि समाचार में स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ प्रियंका मिश्रा। बुलेटिन की करेंगे शुरुआत। राजधानी देहरादून के jollygrant एयरपोर्ट की नई टर्मिनल Building बनकर तैयार हो चुकी है। बता दें कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बुधवार को Dehradun airport terminal phase two building का शुभारंभ किया। jollygrant एयरपोर्ट एक्सपेंशन शुभारंभ के दौरान दिल्ली से वर्चुअल केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया भी इस मौके पर शामिल हुए। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये एयरपोर्ट चार सौ छियासी करोड़ की लागत से बनकर तैयार हुआ है।
का जो भवन फेज वन बना था, उस दिन आदरणीय ज्योतिरादित्य जी कह रहे थे कि जल्दी ही हम इसके भवन फेज टू का भी लोकार्पण करेंगे। तो भाइयों बहनों, आज वो बात बिल्कुल सत्य हो गई और जिसका शिलान्यास हुआ उसका लोकार्पण भी हो गया। मैं उसकी आप सबको बहुत बधाई देता हूं और आदरणीय ज्योतिरादित्य जी का जो लगातार हमारी देवभूमि के साथ जिनका रिश्ता है, आज इस लोकार्पण के अवसर पर उनके अथक प्रयासों से जो जल्दी से जल्दी हमारे यहाँ पर पहले फेज वन शुरू हुआ, फिर पिथौरागढ़ की सेवा प्रारंभ हुई, अन्य सेवाएं प्रारंभ हो रही हैं। तेजी से अन्य शहरों के लिए भी जो हमसे हम उनसे निवेदन कर रहे हैं, उनको भी भविष्य के प्लानों में वो लगातार सम्मिलित कर रहे हैं। मैं उनका आप सबकी तरफ से बहुत अभिनंदन करता हूं, उनको बधाई देता हूं। तो तुम आज जो नागरिक उड्डयन विभाग है बहुत तेजी से काम कर रहा है। हम सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी के बाद किस प्रकार का संकट जहां देश की सभी व्यवस्थाओं पर आया था, उसमें नगर विमानन विभाग बहुत सारे समस्याओं से जूझ रहा था, बहुत सारी चुनौतियां उसके सामने खड़ी हो गई थी। ऐसे समय में उन्होंने बहुत तेजी से काम किया और जब मैं उनसे मुख्य सेवक के रूप में, जैसा उन्होंने बताया कि लगभग तीन साल पहले एक बैठक में मिला, तभी मैंने अनुभव किया कि उन्हें अपने विभाग के कामों की बहुत एक एक छोटी सी छोटी जानकारियां तो हैं ही, साथ में उनके अंदर एक बहुत सकारात्मक ऊर्जा भी है। वर्तमान में भारतीय नागरिक उड्डयन उद्योग अमेरिका और चीन के बाद घरेलू यातायात में तीसरे स्थान पर आ गया है। इसके लिए भी मैं उनको और उनकी पूरी टीम को, पूरे विभाग को बहुत बधाई देना चाहता हूं। भाइयों बहनों, हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम जहां एक ओर वायु सेवाओं का आधुनिकीकरण कर रहे हैं, स्वदेशीकरण कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर एक आम नागरिक को भी हवाई सेवा देने के लिए प्रतिबद्ध हैं, कटिबद्ध हैं और इस दिशा में तेजी से काम हो रहा है। अभी तक रेल द्वारा यात्रियों की जो पहली पसंद रेल रही है, अभी तक रेल में सर्वाधिक यात्रा होती थी, परंतु पिछले कुछ वर्षों में जिस तेजी से हवाई सेवाओं का विस्तार हुआ है, जिस प्रकार से हवाई सेवाएं आम व्यक्ति के लिए आसान हुई हैं, तो हवाई यात्रा परिवहन का सस्ता, तेज एवं विश्वसनीय साधन होने के साथ साथ लोगों में अत्यंत लोकप्रिय भी हो रहा है। आज प्रदेश के नागरिक उड्डयन विभाग द्वारा देवभूमि की देवतुल्य जनता के अतिरिक्त भारतीय संस्कृति की परंपरा के अनुसार अतिथि देवो भव के सिद्धांत का पालन करते हुए प्रदेश के बाहर के लोगों को भी सस्ती हवाई सेवा देने का काम हमारा यहाँ का ये प्राधिकरण कर रहा है। इससे जहाँ एक ओर हमको राजस्व की प्राप्ति हो रही है, वहीं दूसरी ओर आम जनमानस को सरल एवं सस्ती एवं सुगम जो हवाई सेवाएं हैं वो लगातार उपलब्ध कराई जा रही है। भारत सरकार के उड़े भारत का हर नागरिक योजना के अंतर्गत प्रदेश के विभिन्न सुदूरवर्ती क्षेत्रों में बेहतर हवाई सेवाएं प्रदान की जा रही हैं। वर्तमान में इस योजना के अंतर्गत तेरह हेलीपोर्ट का निर्माण सहस्त्रधारा, चिन्यालीसौड़, गौचर, हल्द्वानी, नैनीताल, अल्मोड़ा, नई टिहरी, श्रीनगर, मसूरी, जोशीमठ, धारचूला, हरिद्वार में किया जा रहा है। राज्य सरकार का ये प्रयास है कि श्रद्धालुओं एवं पर्यटकों को राज्य में आने पर आवागमन की हर सुविधाएं मिलें, उनको परेशानियों का सामना न करना पड़े, उनकी यात्रा सरल हो, सुगम हो और हर प्रकार से सहजता से वो अपनी यात्रा पूरी कर पाएं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण योगदान हवाई सेवाओं का है। भाइयों बहनों, हम jollygrant एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं, जिसके तहत ही आज ये टर्मिनल का उद्घाटन हुआ है, नए टर्मिनल का।
खबर देहरादून से है, जहां सचिवालय में कैबिनेट की बैठक शुरू हो चुकी है। बता दें कि मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में ये बैठक हो रही है। साथ ही बैठक में कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी, सौरभ बहुगुणा, सतपाल महाराज, प्रेमचंद्र अग्रवाल मौजूद हैं। इस दौरान बैठक में एक दर्जन से ज्यादा प्रस्तावों पर फैसला लिया जा सकता है। और इसी खबर पर देहरादून से संवाददाता अभय कैतुरा फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जी अभय, धामी कैबिनेट की आज बैठक हो रही है, जानकारी है कि कई प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है, क्या कुछ प्रस्ताव और फैसले हो सकते हैं?
जी बिल्कुल, आज मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में धामी मंत्रिमंडल की अहम बैठक सचिवालय में चल रही है।
अभी भी ये बैठक जारी है और इस बैठक में सभी कैबिनेट मंत्री मौजूद हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि जो सूत्र अभी तक बता रहे हैं कैबिनेट बैठक के, वो यही है कि एक दर्जन से ज्यादा प्रस्तावों पर इस कैबिनेट बैठक में मोहर लग सकती है। प्रदेश की नई आबकारी नीति को आज यहाँ कैबिनेट की मंजूरी मिल सकती है। इस नई आबकारी नीति में कई संशोधन यहाँ पर किए जा रहे हैं, जिसमें लक्ष्य राजस्व प्राप्ति का जो लक्ष्य पूर्व में निर्धारित था उस लक्ष्य को बढ़ाने का काम यहाँ पर किया जाएगा। इसके अलावा जो शराब की दुकानों की जो ई टेंडरिंग होती है उस प्रक्रिया में और शिथिलीकरण करने का काम यहाँ पर किया जाएगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा दुकानों का आवंटन यहाँ पर हो सके और तो इस समय पर जो राजस्व प्राप्ति का जो लक्ष्य है उस लक्ष्य को प्राप्त किया जा सके। प्रदेश में कई विभागों की सेवा नियमावली में इस समय संशोधन यहाँ पर हो सकता है। शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग या वन विभाग, तो इन इनकी जो सेवा नियमावली है उसमें कई पदों पर जो संशोधन की जो प्रक्रिया चल रही थी उसे आज कैबिनेट में अंतिम रूप दिया जा सकता है। साथ ही जो विभिन्न विभागों में जो रिक्त पद बचे हुए हैं उन रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया को और जल्द से जल्द शुरू करने के दिशा निर्देश दिए जा सकते हैं। प्रदेश में किस प्रकार से आगामी दिनों में विकास की रफ्तार को बढ़ाना बढ़ाना, उसके लिए जो पिछले दिनों जो इन्वेस्टर समिट का आयोजन देहरादून में किया गया था उस उस दौरान जो निवेशक यहाँ पर आए थे उन निवेशकों को लेकर कितना काम अभी तक विभाग की तरफ से किया गया, जो समिति का गठन हुआ था उस समिति किस प्रकार से काम कर रही है, उन सब चीजों की समीक्षा यहाँ पर होगी। आगामी बजट सत्र जो धामी सरकार की तरफ से पेश किया जाना है, जिसकी संभावना इसी फरवरी माह में है कि इसी फरवरी माह के अंतिम सप्ताह में सरकार अपना बजट सत्र आहूत कर सकती है, तो उस बजट सत्र को लेकर भी आज कैबिनेट में चर्चा यहाँ पर हो सकती है। तो ये समझा जा सकता है कि आज कई अहम निर्णय इस कैबिनेट बैठक में यहाँ पर लिए जा सकते हैं जो राज्य के विकास के लिए और राज्य हित के लिए जरूरी कहे जा सकते हैं। जी
जी बिल्कुल, तो जिस तरह से कई अहम फैसले सामने आ सकते हैं बजट सत्र को लेकर, लगातार एक तो बजट सत्र आहूत करना है, दूसरी तरफ लोकसभा से पहले बजट सत्र में क्या विशेष घोषणाएं भी सामने आ सकती हैं?
बिल्कुल ये समझा जा सकता है कि इस बार लोक लुभावने बजट के संभावना यहाँ सबसे ज्यादा जताई जा रही है। सरकार की तरफ से भी बजट को बेहतर बनाने के लिए आम जनता से यहाँ पर सुझाव मांगे जा रहे हैं, विशेषज्ञों से लगातार सुझाव यहाँ पर हो रहे हैं और ये कोशिश है राज्य सरकार की कि इस बजट को और बेहतर यहाँ पर बनाया जा सके, उसके लिए लगातार संभावना इनकी संभावनाओं पर काम यहाँ पर कर रहे हैं। तो ऐसे में अब तक कितने सुझाव प्राप्त हैं, किस प्रकार से कौन सी ऐसी योजनाएं हैं जो राज्य के लिए विकास के लिहाज से महत्वपूर्ण है, उस पर बातचीत यहाँ पर हो सकती है। जी
जी अब इसके अलावा जिस तरह से बजट सत्र को लेकर बातचीत चल रही थी कि देहरादून या गैरसैंण को लेकर चर्चा लगातार Uttarakhand में जारी है, इसको लेकर क्या सरकार आज फैसला ले सकती है कि बजट सत्र कहां पर कराया जाएगा?
बिल्कुल ये कह सकते हैं कि इसमें बजट सत्र के जो आयोजन है उस आयोजन के सत्र का देहरादून में स्थान यहाँ पर अभी तक मुकम्मल माना जा रहा है। देहरादून में ही बजट सत्र का आयोजन हो सकता है, क्योंकि लगभग तीन दर्जन से ज्यादा विधायकों ने एक अपना सिग्नेचर वाला जो पत्र है वो विधानसभा अध्यक्ष को यहाँ पर भेजा है, जिसमें विधानसभा का बजट सत्र देहरादून में ही कराने की मांग की गई है। इसके पीछे कारण ये बताया गया कि गैरसैंण में जो मौसम है वो मौसम अनुकूल नहीं कहा जा सकता है, सर्द का सर्दियों का मौसम है, बर्फबारी वहाँ ज्यादा हुई है, तो ऐसे में उस जगहों पर रहना असंभवतः शायद इस समय ज्यादा कठिन परिस्थितियों वाला हो सकता है, क्योंकि विधायकों के साथ साथ जो विधानसभा सचिवालय के जो कर्मचारी वहां पर मौजूद रहेंगे, सुरक्षा में जो पुलिस के जवान वहां पर तैनात रहेंगे, उन सभी के लिए मुकम्मल व्यवस्था करा पाने में इस समय असमर्थता यहाँ पर जाहिर हो सकती है। तो यही वजह है कि विधानसभा के इस बजट सत्र के आयोजन स्थल को लेकर भी आज यहाँ पर मंथन होगा और देहरादून में ही संभवतः उसकी संभावना यहाँ पर जताई जा रही है। तो ये कहा जा सकता है कि बजट सत्र को लेकर भी चर्चा आज की इस कैबिनेट बैठक में होगी। जी।
जी बिल्कुल अभय, इस तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगली खबर देहरादून से है, जहां पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने गैरसैंण को ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया था और उसके बाद सरकार ने ये कहा था कि बजट सत्र गैरसैंण में आहूत होगा, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो पा रहा है, इसलिए गैरसैंण को लेकर प्रदेश में सियासत गर्मा चुकी है। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा है कि सत्र आहूत करने के लिए सरकार के विधानमंडल दल को फैसला करना है, लेकिन उनका मानना है कि गैरसैंण में सत्र होना चाहिए। आगे उन्होंने ये भी कहा कि अगर पहाड़ के विधायक पहाड़ के बारे में नहीं सोचेंगे तो फिर पहाड़ का विकास नहीं हो पाएगा।
क्या वहाँ पर तैयारियां, मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन ये तो जो पार्टी का सॉरी जो सरकार का जो विधानमंडल है उनको उसमें निर्णय लेना है, जैसा उचित समझेंगे वैसे निर्णय लेंगे। जाना चाहिए। देखो, गैरसैंण ग्रीष्मकालीन राजधानी है और वहाँ पर अगर हम जाते हैं, ये हमारा आखिर पर्वतीय राज्य है और इस पर्वतीय राज्य में अगर इस ढंग के जो कार्य विधायक हैं वो सोचेंगे तो मैं समझता हूँ कि वो अनुकूल नहीं है।
खबर देहरादून से है, जहां लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी जीत को लेकर आश्वस्त दिख रही है। वहीं कांग्रेस भी जमीनी स्तर पर संगठन को मजबूत करने और बीजेपी को मात देने की तैयारी कर रही है। बता दें कि चुनाव से पहले कांग्रेस की चिंता जिताऊ प्रत्याशी को खोजने की है, जिसको लेकर बीजेपी ने तंज कसने का काम किया है। वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट ने कहा है कि अभी मोदी का कोई विकल्प नहीं है और ये कांग्रेस को समझ लेना चाहिए। कहा क्योंकि जितने जल्दी इस बात को कांग्रेस स्वीकार करेगी उतनी कम हार होगी। जवाब देते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ विधायक प्रीतम सिंह ने कहा है कि बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष से ऐसे बयानों की उम्मीद नहीं थी और ये भी कहा कि सच्चाई जनता जानती है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी को ये नहीं भूलना चाहिए कि जीत हार चुनावी सिक्के के दो पहलू हैं।
क्योंकि कांग्रेस की नीतियों से देश त्राहिमाम था। नौ वर्षों के अंदर जो काम हुए हैं उस काम पर जनता ने मोहर लगाई। Uttarakhand के अंदर तो मैं कह सकता हूँ जितने भी चुनाव अभी तक हुए हैं, खासतौर मेरे अध्यक्ष बनने के बाद से पहले की मैं अगर चर्चा करूँ तो हम सब चुनाव निर्विरोध जीत रहे हैं। अभी दुग्ध संघ का चुनाव हुआ, दुग्ध संघ के सारे चुनाव जहाँ चुनाव हम निर्विरोध जीते हैं। कांग्रेस को ना प्रत्याशी ना कांग्रेस को लड़ना चाहता है, वही कारण बड़े से बड़े नेता चुनाव से बच रहे हैं। और अच्छा हो कि कांग्रेस भी इस, इस भाव के साथ कि भाई मोदी जी का कोई विकल्प बन नहीं सकता है, तो हम कोशिश करेंगे कि और अच्छे मतों से लोग।
अच्छा, हल्द्वानी अपनी यानी कि सीट बचाएं, अपनी इज्जत बचाएं, ये ऐसी स्थिति हो गई है।
देखिए, मैं बड़ा स्पष्ट करना चाहता हूँ, मैं ऐसी टिप्पणी करता नहीं हूँ, मेरी आदत नहीं है, लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ने इस परिप्रेक्ष्य में बात की तो मैं कहना चाहता हूं उन्हें ये भी याद रखना चाहिए, जब हम चुनाव मैदान में जाते हैं तो हार जीत एक सिक्के के दो पहलू होते हैं। वो खुद भी चुनाव हारे हैं, तो या कांग्रेस का कोई साथी ना तो डरा है, चुनाव लड़ने आना लड़ने की बात है। जब हमसे कोई बात हुई तो हमने कहा कि हम चुनाव नहीं लड़ रहे। अगर प्रीतम सिंह चुनाव नहीं लड़ेगा तो इसका मतलब जो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ये समझ रहे कि कोई दूसरा चुनाव नहीं लड़ेगा।
खबर देहरादून से है, जहां शिक्षा विभाग ने छात्रों के लिए खुशखबरी की घोषणा की है। बच्चों के बस्ते का बोझ कम करने के लिए आदेश सामने आया है, जहां प्रदेश के उच्च प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों में अब कुछ दिन बस्ता रहित होंगे। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के आदेश के अनुसार प्रदेश के सभी उच्च प्राथमिक विद्यालयों और माध्यमिक विद्यालयों में प्रत्येक शैक्षणिक सत्र में कुल दस बस्ता रहित दिन होंगे। इस आदेश की स्वीकृति राज्यपाल ने दी है। खबर देहरादून से है, जहां पंद्रह जनवरी से चौदह फरवरी तक Uttarakhand परिवहन विभाग अभियान चला रहा है। बता दें कि राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा महीने के चलते कई स्कूलों और अन्य शैक्षणिक संस्थाओं में विशेष अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें छात्र छात्राओं को सड़क सुरक्षा से जुड़े हुए कदम और यातायात के नियमों के बारे में जानकारी दी जा रही है। तभी आर टी ओ प्रवर्तन शैलेश तिवारी ने कहा कि मुख्य रूप से सड़क सुरक्षा माह दो मुद्दों पर केंद्रित है, जिसमें प्रवर्तन के पारिपक्ष में यदि कोई यातायात के नियमों का उल्लंघन करता है तो उसका चालान किया जाएगा, साथ ही साथ वाहन जब्त होता है। युवाओं को जागरूक करने के लिए भी स्कूल कॉलेज में जाकर उन्हें यातायात के नियमों और ड्राइविंग लाइसेंस के बिना वाहन नहीं चलाने के बारे में जानकारी दी जाएगी।
हाँ, रोड सेफ्टी को लेकर के सरकार और पूरा जो गवर्नमेंट मशीनरी है वो चिंतित है, क्योंकि दुर्घटनाएं हम लोग प्रयास कर रहे हैं उसके बावजूद भी दुर्घटनाएं कम नहीं हो रही हैं।
तो हम लोग का प्रयास है कि दुर्घटनाओं पर नियंत्रण किया जाए, इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डायरेक्शन से हम लोग रोड सेफ्टी मंथ भी मना रहे हैं, एक महीने का है। इसमें हम लोग प्रचार प्रसार का काफ़ी काम कर रहे हैं, इन्फोर्समेंट भी कर रहे हैं, चालान भी कर रहे हैं। ऐसे हम लोगों ने over speeding, rash driving, without helmet, इस सब पर विशेष अभियान चलाया है। प्रचार प्रसार के लिए हम लोग स्कूलों में जा रहे हैं, कॉलेजों में जा रहे हैं और वहाँ के जो युवा वर्ग है उसको जोड़ रहे हैं साथ में।
फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन वापस लौटते हैं। ब्रेक के बाद बात करेंगे अगली खबर की। गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय के मौसम विभाग ने मौसम के पूर्वानुमान को लेकर जानकारी दी है। जी बी पंत विश्वविद्यालय के शोध निदेशक और मौसम विशेषज्ञ डॉक्टर एस एस नैन ने बताया है कि इस बार मौसम का पैटर्न पहले से बिल्कुल अलग रहा है। इस बार ठंड देर से आई है और देर तक रही है, जिससे पश्चिमी विक्षोभ थोड़ी देर से सक्रिय हुआ है, जिसके बाद अब कोहरा और बादल छटे हैं, तापमान हल्का बढ़ गया है। वहीं आने वाले दो दिनों में आज और कल मैदानी क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे। उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में बारिश के साथ ही साथ बर्फ पड़ने की भी संभावना जताई गई है।
साल अगर आप देखें कि मौसम का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा बाकी वर्षों के मुकाबले अलग रहा है। इस बार थोड़ा ठंड देर से शुरू हुई और देर तक रही। जब ठंड देर तक रहती है तो जो पश्चिमी विक्षोभ हैं वो थोड़ा देर से सक्रिय होते हैं और जिसको हम अभी देख भी रहे हैं, जब से कोहरा छटा है और बादल छटे हैं, जो एक परमानेंट फीचर बना हुआ था, तब से तापमान में हल्की सी वृद्धि हुई और उसके साथ साथ जो पश्चिमी विक्षोभ हैं उनकी भी संख्या बढ़नी शुरू हो गई है। अगर आप आने वाले दिनों की बात करें तो आने वाले दिनों में, अगले दो दिनों में, आज और कल में मिला के बादल छाए रहेंगे। अगर आप बात करते हैं जो मैदानी क्षेत्र है, लेकिन जब आप पहाड़ की तरफ जाते हैं तो जो उच्च पर्वतीय क्षेत्र हैं वहाँ बारिश के साथ साथ बर्फ़ पड़ने की संभावना है।
खबर हरिद्वार से है, जहां बसंत पंचमी के मौके पर लोग पवित्र नदियों में स्नान कर रहे हैं। हरिद्वार में हर की पैड़ी पर सुबह चार बजे से श्रद्धालु गंगा स्नान के लिए पहुंच रहे हैं। आपको बता दें कि बसंत पंचमी पर मां सरस्वती की पूजा की जाती है। इस दिन गंगा में स्नान का खास महत्व माना जाता है। हर की पैड़ी पर पहुंचकर श्रद्धालु मां गंगा में आस्था की डुबकी लगा रहे हैं, साथ ही साथ दान पुण्य करते हुए भी नजर आ रहे हैं। वहीं बसंत पंचमी के मौके पर पीली वस्तुएं दान की जाती हैं।
है। जब माँ सरस्वती माँ काली के शरीर में से, महादुर्गा के शरीर में से जब अवतरित हुई थी तो माघ मास की कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि से उनके अवतरित होते ही इस धरती पे वसंत छा गया था, इसलिए ही इसको वसंत पंचमी भी कहते हैं। और भगवान श्री कृष्ण के आशीर्वाद स्वरूप भी माँ सरस्वती को है कि आज के दिन आपका पूजन किया जाएगा। इस बार के बहुत ही सुंदर रवि नामक योग पड़ रहा है। स्नान करने के पश्चात पीत वस्त्र धारण करें, पीले वस्त्र धारण करके पीले चावल ही अर्पण करें माँ सरस्वती को और उनका पूजन करने से घर में सुख, शांति और विद्या का घर के अंदर प्रादुर्भाव होता है।
आज माघ बसंत पंचमी है, माँ सरस्वती जी का दिन है, उनकी पूजन आह्वान होती है और माँ गंगा जी में स्नान करने से पितृदोष खत्म हो जाते हैं, सुख शांति का पूजन करते हैं। जो भी व्यक्ति आते हैं माँ गंगा जी का नमन करते हैं और अपनी मुक्ति का आस्था देते हैं।
देहरादून हवाई अड्डे पर बनी नई टर्मिनल Building फेज टू का उद्घाटन कर दिया गया है। उद्घाटन के लिए जहां दिल्ली से केंद्रीय उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया वर्चुअल जुड़े, तो वहीं एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, हरिद्वार सांसद रमेश पोखरियाल निशंक, राज्यसभा सांसद नरेश बंसल, विधायक बृजभूषण गैरोला ने एयरपोर्ट पहुंचकर उद्घाटन किया है। आपको बता दें कि देहरादून हवाई अड्डे का विस्तार होने से जहां देश विदेश के लोगों का आवागमन Uttarakhand में बढ़ेगा, तो वहीं राज्य की आर्थिकी भी मजबूत होगी। खबर देहरादून से है, जहां अतिक्रमण की समस्या बीते लंबे समय से बनी हुई है, तो वहीं अतिक्रमण को लेकर प्रशासन अलर्ट मोड पर आ गया है। जगह जगह अतिक्रमण की समस्या बनी हुई है, जिसे देखते हुए जिलाधिकारी सोनिका ने कहा है कि लंबे समय से अतिक्रमण को हटाने की कार्रवाई जोरों से चल रही है और कहा कि अतिक्रमणकारी अब भी बाज नहीं आ रहे हैं। ऐसे में संबंधित अधिकारियों को कड़े दिशा निर्देश दिए गए हैं। साथ ही साथ कहा गया है कि अतिक्रमणकारियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की हो की जाए।
हमारे यहाँ पे कार्रवाई चलती है। हम लोग जब अतिक्रमण हटाते हैं उस टाइम पे वहाँ पे अतिक्रमण हट जाता है, लेकिन प्राय देखा जा रहा है कि वो वापस आ जाता है। इसके लिए एनफोर्समेंट के लिए हमने पुलिस विभाग को भी लिखा हुआ है और नगर निगम को भी बता रखा है कि जितना आप एनफोर्समेंट करा पाएंगे उतना अतिक्रमण रिक्त वहाँ पे अतिक्रमण हटा रहेगा वहाँ।
The city of love and young कहे जाने वाले देहरादून में वैलेंटाइंस डे मनाया जा रहा है। वैलेंटाइन वीक का आज आखिरी दिन है, जिसमें बाजार में गिफ्ट कार्ड, टेडी बियर, फूल, चॉकलेट्स आदि आइटम से बाजार सज चुका है। वहीं व्यापारियों को उम्मीद है कि इस बार मुनाफा दुगना होगा। आपको बता दें कि बाजारों में युवाओं की भारी भीड़ दुकानों पर नजर आ रही है। वहीं यूसीसी विधानसभा से पारित होने के बाद वैलेंटाइन डे पहली बार पड़ रहा है, जिसका फिलहाल कोई असर प्रदेश भर में देखने को नहीं मिल रहा है। देहरादून के Rajiv Gandhi international cricket stadium में बुकिंग के नाम पर धोखाधड़ी हुई है, जिसको लेकर ट्राइबल एंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड और अंशुल पठानिया के खिलाफ धोखाधड़ी का मुकदमा थाना रायपुर में दर्ज किया गया है। इवेंट के आयोजक पंकज की तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
थाना रायपुर पर एक एफ I R लिखी गई है, जिसके कि वादी मिस्टर पंकज कप्रवान है। तो उनकी ओर से आरोप लगाया गया है कि एक ट्रेवर इंटरनेशनल एजेंसी है कि एक इवेंट उनको करवाना था, तो उसकी बुकिंग के नाम पर उनसे जो है जो एजेंसी के द्वारा धोखाधड़ी की गई है। उसी संबंध में उनकी तहरीर पर यह एफ I R कायम की गई है और उसमें विवेचना उसमें प्रारंभ कर दी गई है।
और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। नमस्कार।